Hello everyone, welcome back to my channel. मैं Madhubala swami मेरे व्लॉग में आपका स्वागत करती हूँ। कैसे हो आप सब? I hope आप सब ठीक होगे। और व्लॉग शुरू करने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है, ये रेड शब्द सब्सक्राइब कीजिएगा गाइस, बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। व्लॉग अच्छा लगे तो लाइक भी कर सकते हो और सब्सक्राइब और लाइक फ्री है गाइस, इसमें कंजूसाई मत करिएगा। Thank you for watching. यहाँ सुबह का टाइम है तो सिंपल सी मैं मटर और आलू की सब्ज़ी बना रही हूँ। तो बस आलू को काट लिया मैंने और सरसों के तेल में राई ज़ीरा डाल के आलू डाल दिए और मटर डाल दिया और सिंपल बना रही हूँ हींग के छोंके की। और बस रेगुलर मसाले डाल दिए, हल्दी मिर्ची नमक धनिया पाउडर और सीटी ले ली दो। तो देखिए यम्मी यम्मी सब्जी बन गई। थोड़ी घूटी घूटी बनाने के लिए इसको थोड़ा सा मैश कर देंगे आलू को, तो सब्जी और ही टेस्टी हो जाएगी। बस फिर मैंने चपातियाँ भी बना ली थी। तो यहाँ पापा जी की थाली सर्व कर रही हूँ मैं। जैसा कि मैं बता रही हूँ गाइज़, अभी सर्दी के दिन है, अभी गोंद के लड्डू चल रहे हैं, तो पापा जी सुबह लड्डू खा लेते हैं, दूध पी लेते हैं, बिस्किट वगैरह रख रखे हैं, नमकीन रख रखी है उनके लिए वहाँ पे, तो वो खा लेते ले लेते हैं और फिर उसके बाद में खाना खाते हैं। तो लहसुन की चटनी दे दी यहाँ पर और मटर आलू की सब्जी छाछ दे दी और चपाती दे दी। आज मैंने पराठे नहीं बनाए, मन नहीं था थोड़ा पराठे बनाने का। और अभी जैसा कि आप सबको पता है, अभी तबीयत ख़राब थी थोड़े दिन पहले, तो बस अभी अब ठीक हुई है मेरी तबीयत। और ये देखिए कितना गाढ़ा गाढ़ा दही हमारा जमा है। जैसा कि मैं बताती हूँ कि आप दही को कैसरोल में जमा सकते हो, नहीं तो आप आटे के डिब्बे में जमा सकते हो, और नहीं तो आप इस तरीके से भगोने में रख के कपड़ा और इस तरीके से जो है कर सकते हो। बस टिफ़िन पैक करके दे दिया था। फिर दिन में मैंने कुछ भी शूट नहीं किया। और ये दिन में फिर चाय पीने के बाद में यहाँ पर ये देखिए शाम का टाइम है और कढ़ाई में मैंने सरसों का तेल डाल के, राई ज़ीरा डाल के और बथुआ, मेथी और पालक तीनों की मिक्स में सब्जी बना रही हूँ। बहुत ही टेस्टी यम्मी ये सब्जी लगती है गाइस, एक बार आप ज़रूर जो है ट्राई कीजिएगा। और नॉर्मली जो पाल जो प्याज और मिर्ची डाल के पकौड़ी बनाते हैं ना, वो पकौड़ी मैंने इसमें साथ में डाल दी ताकि जो है ये पक जाएगी, साथ में इसीलिए डाली है। और बस अब हल्दी मिर्ची नमक धनिया पाउडर डाल दूंगी। और सब्जी को मैंने पहले अच्छे से साफ़ करा और फिर इसको धो लिया पाँच छः पानी से और उसके बाद में जो है काट दिया था। और बस ये देखिए यहाँ पर अभी लाती जा रही हूँ। मैंने सब्जी को उबाला नहीं था गाइस, क्योंकि उबालने से पोषक तत्व नष्ट हो जाते हैं, मेरा ये मानना है, तो मैंने कच्चा ही डाला है।
फिर इसमें मैंने लहसुन की चटनी डाल दी, लहसुन और लाल मिर्ची की। और ये देखिए कितना अच्छा कलर आया और बहुत ही अच्छी सब्ज़ी बन के तैयार हुई है। बट अब मुझे दो चीज़ें बनानी है इससे। ये सब्ज़ी भी मुझे निकालनी है क्योंकि ये सब्ज़ी मैं और स्वामी जी खाएँगे और थोड़ी सी पापा जी को दे दूँगी। और अब मुझे बनानी है कढ़ी। तो बस इसी की मैं कढ़ी भी बनाने वाली हूँ। देखिए ये सब्ज़ी मैंने निकाल दी तो छोटी छोटी सी कटोरी में हम ले लेंगे तीनों। उसके बाद में यहाँ दही में मैंने बेसन डाल दिया और विक्स की सहायता से इसको अच्छे से फेंट लेंगे। और अब जो वो था ना वहाँ पे ये कढ़ाई है ना, इसी में ये मसाला मिला देंगे। मसाला क्या, सॉरी, ये बैटर मिला देंगे, ये देखिए। और बस पानी डाल देंगे और ये कढ़ी बन जाएगी। और ये पालक, बथुआ और मेथी और जो है इसकी पकौड़े की कढ़ी बन जाएगी तो इसको आसानी से बच्चे खा लेंगे और ये सब्ज़ी हमारी स्वादिष्ट बन के तैयार हो ही गई। और ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है, आप एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा गाइस। अगर आपके पास पकौड़ी ना हो तो आप मंगोड़ी भी डाल सकते हो, बहुत ही टेस्टी यम्मी लगती है हरे पत्तेदार सब्जी और मंगोड़ी डाल के या फिर पकौड़ी डाल के। सब्जी जो आपको अच्छी लगे वो डाल सकते हो, बाकी स्किप कर सकते हो, हटा सकते हो। और सरसों का साग हो तो वो भी आप इसमें मिला सकते हो। और बस ये फिर यहाँ पर कढ़ी को हिलाती जा रही हूँ मैं, पानी डाल दिया इसके अंदर और बहुत ही देखिए कितना अच्छा कलर आया है। तो सब्जी और कढ़ी मेरी बनके तैयार हो गई। और ये छोटा सा ब्लॉग है गाइज, इसमें मैंने पार्लर से रिलेटेड जो है वीडियो क्लिप नहीं जोड़ी है। और आप सब जो जितना मुझे सपोर्ट कर रहे हो इसके लिए बहुत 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 तहे दिल से धन्यवाद गाइज। और बस फिर मैंने आटा लगा लिया था। और ये देखिए, जैसा कि आप सभी जानते हो गाइस, दस वर्षों से मेरी यहाँ पर निःशुल्क क्लासेस चल रही है लगातार। आटा लगाने से पहले मैंने घी गरम करने के लिए रख दिया था कढ़ाई में। फिर मैंने इसमें डाला है आटा और सूजी और बेसन। आटा सूजी बेसन का हलवा बना रही हूँ मैं थोड़ा सा, क्योंकि पाँच सात दिन से कुछ ऐसा ही खाना खाया है सभी ने, तो मैं अब अच्छा अच्छा बना के खिलाऊंगी स्वामी जी और पापा जी को। तो बस यहाँ पर गोल्डन ब्राउन हुआ तब तक आटा मैंने सिकाई कर लिया अच्छे से और फिर मैंने इसमें पानी डाल दिया। आप इसमें ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हो, बट मैं केवल किशमिश डालूंगी। और आप थोड़ा पतला करके लपटा भी बना सकते हो। उसका लपटा जो थोड़ा लिक्विड पतला होता है ज़्यादा, उसको लपटा बोलते हैं। मेरी मम्मी बहुत ज़्यादा बनाती है, नाना जी को पसंद है लपटा, और वो गुड़ का बनाती हैं। मैं चीनी डालती हूँ और वो गुड़ डालती हैं। और गुड़ का हलवा अभी जो है सर्दियों में बहुत ही फ़ायदेमंद रहता है गाइस, आप गुड़ का बना सकते हो। फिर मैंने चीनी डाल दी थी, चीनी मेल्ट हुई जब तक हिला लिया। बस आप एक चीनी की जगह गुड़ डाल सकते हो। और ये हमारी यम्मी यम्मी कढ़ी, सब्जी, हलवा और आटा मैंने लगा ही लिया। बस अब फटाफट चपातियाँ सेक लूँगी गर्मा गर्म।
और फिर मैं बस चपातियाँ सेकती जा रही हूँ और बस पापा जी की थाली सर्व करके दे दूँगी। स्वामी जी भी आ जाएंगे तो उनकी भी बना दूँगी। फिर बच्चों की तो पापा जी की थाली में सर्व करने लग गई। यहाँ पर हलवा दे दिया, कढ़ी दे दी, रोटी रख दी, बस सब्जी रखनी बाकी है, दूध दूंगी रात में। तो चलिए गाइज मिलेंगे अगले व्लॉग में, तब तक के लिए बाय।